Now we start exercise O D 1.5 exercise है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है 1.5 का। क्या क्वेश्चन है? Y plus y cube by three plus x square by two d x plus one by four x plus x into y square d y equal to zero. तो एम की वैल्यू लिख ली हमने, एन की वैल्यू लिख ली, तो कर ली एम अपॉन कर ली वाई निकालेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, वन प्लस वाई स्क्वेयर आ जाएगी। एन को विद रिस्पेक्टिव एक्स डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगी, one by four into one plus y square आ जाएगी। तो दोनों वैल्यू सेम नहीं है अपने पास, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड आउट करेंगे। इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड आउट करने से पहले हमें कर लिया एम अपॉन कर ली वाई माइनस कर लिया एन अपॉन कर ली एक्स निकालना पड़ेगा, उसका एन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये वैल्यू क्या आएगी, one plus y square minus one by four one plus y square और x by four into one plus y square, ये आपकी एन की वैल्यू है। तो इसमें ये वैल्यू घटाओगे जब क्या आ जाएगा, three by four into one plus y square आ जाएगा और ये x by four into one plus y square, क्या वैल्यू आ गई, थ्री बाई एक्स। तो जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या आएगा, e raise to the power three by x d x, ये इंटीग्रेशन आ जाएगा, इसका इंटीग्रेशन थ्री लॉग एक्स हो जाएगा, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स क्यूब आ जाएगी आपके पास। तो इसका नेक्स्ट पार्ट क्या करेंगे हम, जो आपका सॉल्यूशन निकालने के लिए क्या करेंगे हम, ये आ जाएगा आपके पास। तो जो आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन को हम, ठीक है। तो आपके पास क्या आ जाएगा, इंटीग्रेशन एम डी एक्स, ठीक है, M d x but not containing the term y N d y करेंगे तो इसमें सारी एक्स की टर्म आ जाएंगी, ठीक है, एक्स की टर्म नहीं होनी चाहिए, ये वाला कैंसिल हो जाएगा, तो ये वाली वैल्यू आ गई इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट आ जाएगा। तो एक्स क्यूब का integration x four, x cube का x four by twelve, x five का एक्स सिक्स बाई सिक्स आ जाएगा ट्वेल्व। ट्वेल्व एलसीएम ले लिया हमने, three x four y plus x की four y cube plus x की पावर सिक्स, ये ट्वेल्व इधर लेके कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई हो गया, कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई हो गया, तो इसको हम सी डैश भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन क्या है ये दोबारा भी देख सकते हो। ये क्वेश्चन आपका थर्ड क्वेश्चन है और इसको सॉल्यूशन इसका ये है, एक्सप्लेन मैंने कर दिया है। इसका बैक सॉल्यूशन क्या आपके पास ये वाली वैल्यू आएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो थोड़ा डिफिकल्ट सा है, 1.6 एक्सरसाइज का सेकंड क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें क्या दिक्कत आ रही है हमें, मेन तो अपना इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने में दिक्कत आ रही थी, ठीक है।
O.D.E. का ये सेकंड क्वेश्चन है, बहुत लंबी चौड़ी सी स्टेटमेंट दे रखी है। एम की वैल्यू ली, एन की वैल्यू ले ली हमने, तो curly M by curly Y निकाला, curly N by curly X निकाला, दोनों वैल्यू सेम नहीं है तो हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने के लिए वैल्यू निकालेंगे। Curly N by curly X minus curly M by curly Y upon M. तो curly N by curly X की वैल्यू पुट कर देंगे हम, क्या आई आपके पास two x y four e की power y minus two x y square minus three आई है, और curly M by curly Y की वैल्यू ये है आपके पास। अपोन में क्या रखना है, एम की वैल्यू रखनी है, हमने एम की वैल्यू रख दी। ऊपर क्या आ जाएगा आपके पास, ये टर्म कैंसिल हो जाएगी आपके पास, ये इससे कैंसिल हो जाएगी, ये इससे कैंसिल हो जाएगी, बाकी कोई टर्म कैंसिल नहीं होगी। तो ये आपके पास minus eight x y cube e की पावर वाई और ये minus two x y square है और इधर minus six x y square है, तो ये क्या आ जाएगा minus eight x y square आ जाएगा, minus three minus one minus four हो जाएगा आपके पास। नीचे ही है आपके पास। इस नीचे वाली टर्म में से क्या करेंगे हम, पूरी में से y कॉमन निकाल लेंगे, ऊपर वाली में से माइनस फोर निकाल लेंगे, तो ये दोनों सेम हो गया आपके पास वैल्यू, तो ये कैंसिल हो जाएंगी। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर कैसे निकालेंगे हम, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने का formula e raise to the power integration minus four by y d y हो जाएगा, तो माइनस फोर लॉग वाई हो जाएगा, वाई की minus four meaning one upon y की पावर फोर, ये वैल्यू नहीं है इसमें, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, किससे, वन अपॉन वाई की पावर फोर से मल्टीप्लाई कर दिया पूरी को, ठीक है, ये बन गया आपके पास। तो इसमें तो पूरी में एक्स है, ये तो लेनी नहीं हमें, कांस्टेंट आ जाएगी, तो ये वाली टर्म लिख ली M d x plus N d y not containing the term x, ये लेते हैं हम इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट। तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, एक्स स्क्वेयर ई की y plus x square by y plus x by y cube is equal to constant, ये आ जाएगी आपके पास।